नमस्कार दोस्तों, मैं जीत कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का KGS IAS के इस हिंदी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक जो न्यूज़, एक कॉमन न्यूज़ बहुत ज़्यादा इस महीने न्यूज़ बहुत ज़्यादा चर्चा में रही, जिसका आज हमें डिस्कशन करना है, जिसको द हिंदू हो, चाहे इंडियन एक्सप्रेस हो, चाहे आपका डाउन टू अर्थ हो, लगातार उन्होंने कवर किया कवर किया that is that is coral mass bleaching event. ठीक है, तो australia का जो ग्रेट great barrier reef है, बात करेंगे इस great barrier reef की, australia के वैसे ईस्ट कोस्ट पे है। तो इस great barrier reef में हमें मास मास ब्लीचिंग इवेंट दिखने को मिला है कोरल्स का। एंड then second article आप देख सकते हो, great barrier reef suffer wide spread coral bleaching. इसके अलावा इस आर्टिकल को कवर किया है डाउन टू अर्थ ने भी, fourth global mass coral bleaching great barrier reef affected coral sea dying. तो अगेन आज इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे related to the coral reef. ठीक है, और आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। देखिए, हालांकि इन्वायरमेंट से भी आप कनेक्ट कर सकते हो। जीएस वन में हम ज्योग्राफी में जब ओशनोग्राफी पढ़ते हैं तो वहां पे भी हम coral reef के बारे में पढ़ते हैं। अब बहुत सारे बच्चों को ये डाउट रहता है कि coral reef होती क्या है, इसकी आदर्श दशाएं क्या होती हैं, या फिर coral reef कितने टाइप का होता है। अगर ये जो इवेंट है, मास इवेंट जो coral reef का जो है ब्लीचिंग इवेंट जो हमें देखने को मिल रहा है, जहां great barrier reef में इतने कोरल जो है मास स्केल पर बेसिकली ब्लीचिंग देखने को मिल रहा है, वो किस वजह से देखने को मिलेगा, ये सारी की सारी चीजें हमें पता होनी चाहिए। और ऐसे क्या-क्या मेजर्स हैं by the government of India on और उसके अलावा वर्ल्ड लेवल पर जो कि इसके कंजर्वेशन से रिलेटेड है, क्या इसका महत्व है, जानेंगे सारी की सारी चीजें ए टू जेड। मतलब coral reef का जो ये टॉपिक आप पढ़ेंगे, स्पेशली करंट अफेयर में जो ये न्यूज में है, तो आप coral reef के बारे में लगभग लगभग सारी चीजें मैं आपको यहां पर कवर करा दूंगा। सी, कोरल क्या होती है, सबसे पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि coral reef होती क्या है। ठीक है, तो ये जो great barrier reef है, देखिए यहां पर जो है, यहां पर आपको देखने को मिलता है। तो सबसे बड़ा मुद्दा जो है हमारे सामने ये है कि ये coral reef होती क्या है। आपने इस टाइप का इमेज अक्सर नेशनल ज्योग्राफी जो है, नेट ज्योग्राफी का जो चैनल है उस पर देखा होगा, आपने डिस्कवरीज पर देखा होगा, आपने कोई वेब सीरीज देखी है या फिर कोई वर्ल्ड का कोई बेसिकली अगर आपने हॉलीवुड की मूवी देखी है तो कहीं ना कहीं इस टाइप का आपने सीन देखा होगा। ठीक है, जहां पर ये कलरफुल आपको डिफरेंट डिफरेंट जैसे स्पीसीज हैं उनके साथ साथ ये डिफरेंट डिफरेंट फौना फ्लोरा ये सब आपको देखने को मिलता है। तो आपके माइंड में आता है कि ये है क्या, एक्चुअल में यही coral reef है, है ना, यही प्रवाल भीति है, हिंदी में इसको कहते हैं प्रवाल भीति। तो प्रवाल भीति जो है वो है क्या, तो बेसिकली एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है, जो कि बनाया जाता है कोरल polyps के द्वारा। ठीक है, कोरल polyps क्या होते हैं, एक टिनी टिनी क्रिएचर होते हैं या फिर एक छोटे स्मॉल एनिमल होते हैं, वो सिक्रीट करते हैं कैल्शियम कार्बोनेट। उस कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से, उस कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से जो भी ये जमा होता रहता है कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से ये जो स्ट्रक्चर है ये बन जाता है। एंड इसके अलावा इसका एक symbiotic रिलेशन भी होता है जूजेंथले के साथ। जूजेंथले क्या करता है कि बेसिकली वो फोटोसिंथेसिस के माध्यम से ये खुद अपना भोजन नहीं बना पाता, जो कोरल polyps है, तो इसको बेसिकली प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से भोजन बनाकर देता है। साथ ही में ये बेसिकली अगर देखें जो coral reef है, कोरल polyps है, बदले में जूजेंथले को रहने का घर देती है। तो ये एक symbiotic यानी कि एक सहजीवी रिलेशन हमें देखने को मिलता है coral reef एंड जूजेंथले के बीच में। मतलब it means कि अगर ये दोनों एक दूसरे से अलग हुए तो हमें ये देखने को मिलेगा coral bleaching हमें देखने को मिलेगी, या हमें ये देखने को मिलेगा कि कोरल polyps बड़े स्केल पर मरने लग गए हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, है ना। मतलब इनका प्रेम इतना ज्यादा है, इतना प्रगाढ़ इनका प्रेम है कि ये एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। लाइक coral reef में ये जो जूजेंथले है ये इसकी पूर्ति करता है, it means कि ये इसके लिए बेनिफिट है, ये इसके लिए कोरल polyps के लिए बेनिफिट है और यह उसके लिए फायदा करता है, जबकि ये coral reef के लिए फायदा करता है। सिंपल सा सहजीवी एक दूसरे में संबंध है, म्यूचुअलिज्म इन दोनों में है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे सामने यही सवाल है कि प्रवाल भित्ति क्या है। तो प्रवाल भित्ति जो है कैल्शियम कार्बोनेट से बनी हुई चट्टाने हैं जिनका निर्माण मूंगा, हिंदी में प्रवाल को मूंगा भी कहते हैं, मूंगा polyps के कारण जिनका निर्माण होता है, ठीक। Polyps अपने नाजुक शरीर पर एक कठोर आवरण बनाने के लिए समुद्र से कैल्शियम लवण का उपयोग करते हैं। तो जो जो आपका ओशन वाटर होता है उससे कैल्शियम को ले लेते हैं और उसको सिक्रीट करके बेसिकली कैल्शियम कार्बोनेट की ओवरऑल एक परत बना देते हैं, ठीक है, या एक संरचना बना देते हैं। <clears throat> मूंगा की बाहरी परत में एक कोशिकीय प्रकाश संश्लेषक शैवाल होते हैं जिन्हें जूजेंथले के नाम से जाना जाता है। वे प्रकाश संश्लेषण के परिणाम स्वरूप भोजन प्रदान करके मूंगे को जीवित रखने में मदद करते हैं, जबकि बदले में शैवाल को रहने के लिए स्थान देता है आपका कोरल polyps यानी कि प्रवाल polyps या प्रवाल भित्ति, ठीक है, वहां पर ये रहते हैं। इन दोनों के बीच सहजीवी संबंध है। जो भी आपको बताया है वो जस्ट यहां पर मेंशन है, लिखा हुआ है। अब सवाल हमारे सामने ये आता है कि भाई ये जो coral reef है, एक तो नॉर्मली अगेन फिर से एक मैंने यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट डाला हुआ है जिनको इंग्लिश में देखना है कि ये shallow वाटर में मिलते हैं। क्यों shallow वाटर में मिलते हैं? तो सबसे पहले इसके लिए हमें इसकी कंडीशन जाननी पड़ेगी। कंडीशन जैसे कि ये किस तापमान पर रहता है, कितनी लवणता इसको चाहिए, ये shallow वाटर में ही क्यों मिलता है, डीप वाटर में क्यों नहीं मिलता है। देखिए हालांकि coral reef डीप वाटर में भी मिलते हैं, लेकिन नॉर्मली हम ऐसा बोलते हैं कि भाई ये shallow वाटर में मिलते हैं। क्यों? क्योंकि फोटोसिंथेसिस के माध्यम से अपना भोजन बनाते हैं, तो समुद्र में जहां तक प्रकाश जो है, सूर्य का प्रकाश पहुंचता है, वहां तक ये देखने को मिलते हैं, ठीक है।
So shallow water reef building coral have a symbiotic relationship with photosynthetic synthetic alga called zooxanthellae, which live in the tissues. The coral provide a protected environment and compound zooxanthellae need for photosynthesis. In return, algae produce carbohydrate that coral use for food as well as oxygen. ठीक, साफ साफ यहां पर लिखा हुआ है। The alga also help coral remove waste since both partner benefit from association and this type of symbiosis या symbiotic is called mutualism. क्या कहते हैं? सहजीवी जो संबंधिता है, दोनों एक दूसरे के लिए पॉजिटिव संबंध, सकारात्मक संबंध रखते हैं। तो अगर हम ये कहें कि शैलो वाटर में है, इतनी लवणता में है या फिर इतनी गहराई में ये पाई जाती है, तो सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ हमें ये पता होना चाहिए कि कोरल के लिए या प्रवाल भित्ति के लिए आदर्श दशाएं क्या हैं। जैसे पहली आदर्श दशा की मैं बात करूं कि ये जो ज्यादातर जो कहां पर मिलते हैं, 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ उष्णकटिबंधीय महासागरों में देखने को ये मिलते हैं। ठीक है, पानी का तापमान 20 से 21 डिग्री, हालांकि कहीं पर ये ज्यादा भी हो सकता है, कहीं पर ये कम भी हो सकता है, डिपेंड करता है किस बुक में आप देख रहे हैं। ठीक है, तो एक औसत जो है 20 से 21 डिग्री के बीच माना जाता है। जो आदर्श गहराई है वो 60 से 77 मीटर है। हालांकि जो कोरल्स हैं इससे ज्यादा गहराई में भी पाए जा सकते हैं और ऐसा प्रूफ भी हमें देखने को मिला है कि डीप ओशन में भी हमें कोरल देखने को मिले हैं। लेकिन हम ज्यादातर नॉर्मली हम ये पढ़ते हैं कि शैलो वाटर में ही ज्यादातर हमें ओ, अ, बेसिकली कोरल्स देखने को मिलते हैं, मतलब मेजॉरिटी ऑफ coral reef हमें देखने को मिलती है शैलो वाटर में, बिकॉज ऑफ फोटोसिंथेसिस की प्रैक्टिस जो है संसा-, अ, सूर्य के प्रकाश संश्लेषण, अ, सूर्य के प्रकाश से ही संभव है। ठीक, फिर लवणता की बात आती है तो प्रति हजार में 27 से 30 के बीच जो है, अ, पीपीटी के बीच जो है आपका लवणता रहनी चाहिए। मतलब, अ, 27 से 30 का मतलब ये है कि ओवरऑल जैसे हजार, अ, पार्टिकल है किसी पानी के अंतर्गत, उसमें से एक, एक हजार ग्राम वाटर में 30 ग्राम तक जो है लवणता चलेगी, 27 से 30 ग्राम, उससे ज्यादा ये होगा तो इनके लिए अच्छा नहीं है या फिर वो मर सकते हैं। लाइक जो हमें जिस आर्टिकल के कंटेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं, जो हमें इवेंट देखने को मिला है barrier reef पर, वो इस वजह से देखने को मिला है क्योंकि यहां पर पानी का तापमान बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। कब बढ़ता है? अल नीनो इवेंट के कारण। अल नीनो इवेंट के कारण, अल नीनो इवेंट के कारण जब australia में सूखा पड़ता है, सूखा पड़ता है और बहुत ज्यादा समुद्र में तापमान बढ़ जाता है, तो हमें coral reef की मृत्यु या कोरल प्रवाल विरंजन या coral bleaching देखने को मिलती है। ठीक है, फिर तलछट मुक्त पानी, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि देखिए जो सेडिमेंटेशन होता है, उस जहां जहां सेडिमेंटेशन ज्यादा होगा वहां कोरल polyps आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि वहां पर वो पनपती नहीं है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा सेडिमेंटेशन इसके लिए अच्छा नहीं है। इसलिए अगर आप देखोगे तो इंडिया में जैसे गंगा रिवर, जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में जैसे गिर रही है, तो यहां पर अभी आपको इस पूरे कोस्ट पर आप देखेंगे तो आपको कोरल्स देखने को नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि गंगा जो है, गंगा है ना, या गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये जो सब नदियां हैं ये अपने साथ बहुत सारा अवसाद लेके आती हैं, सेडिमेंट लेके आती हैं, जो कि ड्रेन करती हैं बे ऑफ बंगाल में। तो इस वजह से यहां पर हमें कोरल्स देखने को नहीं मिलेंगे। तो कभी आपसे कोई पूछे कि भैया हमें यहाँ पर कोरल देखने को नहीं मिलते, उसके पीछे बता देना कि यहाँ अवसाद बहुत ज्यादा है। डेल्टा जब डेल्टा जब यहाँ पर बनता है तो भाई अपनी नदी जो है जब वृद्धावस्था में होती है तो काफी मात्रा में अवसाद यहां पर लाकर जमा कर देती है, जो उसकी आदर्श स्थितियों के विपरीत है। इसके अलावा आप देखोगे तो लक्षद्वीप हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, ये वेस्ट कोस्ट हो गया इंडिया का, यहां पर आपको कोरल्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि कोरल कितने टाइप का होता है। तो कोरल बेसिकली हमें तीन टाइप का देखने को मिलता है, फ्रिंजिंग हो गया, बैरियर हो गया, और उसके बाद अटॉल की बात हो गई। तो फ्रिंजिंग रीफ में देखिए बड़ा सिंपल सा है, सिंपल से डिफरेंस है इसमें कि फ्रिंजिंग रीफ में जो coral reef है वो जो आइलैंड है उस आइलैंड के साथ सटकर बेसिकली कोरल, कोरल जो है उनका निर्माण होता है, उसकी संरचना का निर्माण होता है। तो बेसिकली जब आइलैंड जो है अगर उससे सटकर coral reef डेवलप हो रही है तो वी कैन से कि वो किस टाइप की रीफ है, फ्रिंजिंग रीफ है। एंड देन जब हम बात करते हैं barrier reef की, तो barrier reef इट मींस कि आइलैंड से थोड़ा सा दूर, आइलैंड से हटके थोड़ा सा दूर अगर coral reef क्या हो रही है, बेसिकली coral reef डेवलप हो रही है, तो हम कह सकते हैं कि ये एक barrier reef है। और यहां पर देखिए कोरल अपने आप को यहां पर खुद से जानबूझ के एक दूसरे अपने आप को ब्रेक कर लेती है। ब्रेक क्यों करती है? ताकि इसकी जो सैलिनिटी, ताकि जो इसकी जो सैलिनिटी है उसकी पूर्ति ये बार बार कर सके, है ना। अगर बंद कर देगी तो वाटर जो है आएगा ही नहीं, बाहर का ओशन वाटर जो है प्रवेश नहीं करेगा। तो इट मीन्स कि यहां पर जो सैलिनिटी की पूर्ति के लिए ये जानबूझकर ब्रेक करती है। मानव इसी का फायदा उठाकर इस आइलैंड पर ओवरऑल आपका क्या है, शिप ले जाता है। और इसी coral reef और इस आइलैंड के बीच के वाटर को कहते हैं लगून। क्या कहते हैं? लगून कहते हैं, ठीक है। फिर अगेन आता है एटॉल की बात आती है। अटॉल के केस में क्या होता है, या तो आपका सी लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाए, या फिर आपका जो आइलैंड है वो सब्सिडाइज कर जाए, यानी कि नीचे चला जाए। तो ऊपर जब कोरल का जो हिस्सा बचा हुआ होता है, जो किसी बेसिकली स्ट्रक्चर से जुड़ा नहीं हुई होता है, आइलैंड जो है या तो धंस चुका है नीचे या सी लेवल ऊपर बढ़ चुका है, तो हमें जो कोरल्स दिखाई देती हैं वो होती हैं अटॉल टाइप की कोरल। तो ये है ओवरऑल तीन प्रकार की कोरल जो आपको जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
फिर देखते हैं कि ये जो coral reef है इसका हमारे लिए क्या महत्व है, हमारे जीवन में इसका क्या महत्व है। देखिए महत्व ये है कि पर्यटन के लिए बहुत काम आता है। जैसे आप थाईलैंड घूमने गए, मान लीजिए अंडमान निकोबार घूमने गए, तो जब आप डाइव करते हैं, ठीक है, तो आप डाइव करेंगे तो आपको कोरल्स के पास लेके जाया जाएगा। तो पर्यटन का जो है बहुत बड़ा मार्केट है आपका coral reef, ठीक है। समुद्र की लगभग 25% जो मछली है ये बेसिकली मूंगा चट्टानों पर निर्भर करती हैं। मतलब इनको ना rain forest of the sea कहा जाता है, rain forest of the sea, rain forest of the coral reef को rain forest of the sea कहा जाता है, है ना। समुद्र का वर्षावन इसे कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पर coral reef में जैसे आपको अगर वेटलैंड आप देखोगे या फिर आप मैंग्रोव्स देखोगे, जिस टाइप से वहां पर बायोडाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है, तो प्रवाल भीति में या फिर coral reef में सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है, इसलिए इसको rain forest of the sea भी कहा जाता है। और लगभग 25% मछलियां जो हैं इस पर डिपेंडेंट होती हैं। और जो प्रवाल भित्तियां होती हैं जो कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती है, काफी हार्ड होती हैं। जब ये काफी हार्ड होती हैं तो कोस्टल के इरोजन को, को कहीं ना कहीं बाढ़ को कम करती हैं। दूसरा कोस्टल के कोस्टल यानी कि तट की रक्षा करती हैं, यानी कि वी कैन से कि भाई जो इरोजन हो रहा है उसको भी कहीं ना कहीं ये रोकती हैं, ठीक। लगभग 500 मिलियन लोग अपनी आजीविका, भोजन और अन्य संसाधनों के लिए प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से मूंगा चट्टानों पर निर्भर करते हैं। इसका प्रयोग मेडिसिन में भी किया जाता है, है ना। एज का प्रयोग बेसिकली बोन्स में भी किया जाता है। काफी कैल्शियम कार्बोनेट से बनी हुई ये संरचना जो होती है ये काफी मजबूत होती है, ठीक है। तो ये उसके कुछ महत्व रहे, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो विश्व में ये coral reef कहां कहां पर देखने को मिलती है? देखिए जहां जहां पर आपको ये रेड रेड डॉट देखने को मिल रहा है, या इट मींस कि यहां पर आपको हॉट कोरल्स देखने को मिल रही है, मतलब यहाँ मौसम गर्म है। तो दो टाइप में हो सकती है, एक तो हॉट हो सकता है, एक कोल्ड कोल्ड वाटर हो सकता है, ठीक है। तो हॉट वाटर में और कोल्ड वाटर में, दोनों वाटर में मिलती है। तो कोल्ड वाटर में सबसे बड़ा जो एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है रोस्ट रीफ पर। ये देखिए यहां पर ना नॉर्वे है, अब नॉर्वे के यहां पर एक रीफ, यहां पर एक री, रीफ है, या फिर उसको रोस्ट रीफ भी कहते हैं, रोस्ट रीफ। तो यहां पर कोल्ड वाटर की सबसे बड़ी, कोल्ड वाटर की सबसे बड़ी जो coral reef है उसकी संरचना देखने को हमें मिलती है। अब आप पूछेंगे कि 21 से 22 डिग्री जो टेम्परेचर है वो तो इसकी आदर्श दशा थी। तो आप मुझे ये बताइए कि अगर हम बात करें कि यहाँ से अगर हमारा जीरो डिग्री जा रहा है तो ये तो काफी ऊपर हो, काफी ऊपर लैटिट्यूड पर हो गया, तो इसका कारण क्या है कि यहाँ पर coral reef पनपने लगी? तो इसका कारण एकमात्र ये है कि अगर आपने बेसिकली पढ़ा है ओशन वेव्स के बारे में, ओशन वेव्स के बारे में आई होप आपने पढ़ा होगा, या ocean current, sorry not waves, ocean currents के बारे में आपने पढ़ा होगा, ठीक है, समुद्री धाराओं के बारे में आई होप आपने पढ़ा होगा। तो समुद्री धारा जो है या रोस्ट रीफ के पास जो है नॉर्वियन, नॉर्वियन करंट है, नॉर्वियन करंट बहती है और जो कि क्या है बेसिकली एक हॉट करंट है। जब ये हॉट करंट यहाँ से बहती है तो ओवरऑल यहाँ पर, यहाँ पर coral reef के, अ, पनपने के लिए आदर्श दशाओं को ये बना देती है। जबकि आप देखोगे तो यहाँ पर आपको coral reef देखने को नहीं मिल रही है, और सबसे ज्यादा coral reef देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, ये है आपका great barrier reef, सबसे ज्यादा कोरल यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, ये है आपका great barrier reef, ठीक है। तो यहीं पर हमें बहुत ज्यादा मात्रा में coral bleaching देखने को मिली, एक मास इवेंट देखने को मिला है coral bleaching का अल नीनो की वजह से। तो आप सोचेंगे कि सर ये coral bleaching है क्या? आपने इतनी बार इस नाम का, इस नाम का जिक्र किया कि coral bleaching, coral bleaching हो रहा है, मास इवेंट हो रहा है coral bleaching का, australia के, अ, barrier reef में ऐसा हो रहा है, ये है क्या? देखो सिंपल सी बात है, इसको हिंदी में कहते हैं सबसे पहले प्रवाल विरंजन। coral bleaching का मतलब यह है कि कोरल का मर जाना। अब कोरल का मर जाना जो है वो कलर से डिसाइड होता है कि कोरल कहीं विर-, वे-, कोरल कहीं मर गई है या कोरल डेड है या कोरल ब्लीच हो गई है, तो इससे क्या पता लगता है, उसके कलर से पता लगता है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको यहां पे बताया कि कोरल जो है ये रंग बिरंगी है। आप कहेंगे कि सर यहाँ पे ये कलर है, यहाँ पे अलग कलर है, यहाँ पे अलग कलर है। तो बेसिकली जो जूजेंथले का जो पिगमेंट होता है, जो कलर डिसाइड करता है, तो डिपेंड करता है कि जूजेंथले किस कलर का है, तो उस कलर के हिसाब से ओवरऑल coral reef को आपको, अ, का कलर होता है और यही रंग बिरंगा जो है स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। लेकिन जब मैं बात करता हूं प्रवाल विरंजन की, जब मैं बात करता हूं प्रवाल विरंजन की या coral bleaching की, तो वहां पर इनका कलर बिल्कुल सफेद हो जाता है। क्या हो जाता है? सफेद हो जाता है। इसका मतलब कि कोरल मर चुकी है। इट मींस कि जो मूंगा है या, अ, जा, मूंगा और जूजेंथले एक दूसरे से अलग हो चुके हैं। इट मींस कि वहां पर आदर्श दशाएं नहीं है। ऐसा कुछ ना कुछ इवेंट जरूर हुआ होगा जिसकी वजह से कोरल की डेथ हो गई होगी। जैसे यहां पर आप साफ-साफ भी देख सकते हैं, ठीक है, यहां पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि <clears throat> यहां पर देखिए ब्लीच कोरल का मतलब यह है कि लेफ्ट ब्लीच एंड ये जो कि व्हाइट कलर का है, ठीक है, बिल्कुल व्हाइट कलर, ठीक है, वरना अगर रंग बिरंगी है इट मींस कि यहां पर जो है कोरल जीवित है, और व्हाइट कलर का मतलब कोरल मर चुकी है। तो ऐसा हो क्यों रहा है, क्या इसके कारण है? तो सबसे बड़ा कारण जो हमें देखने को मिला great barrier reef में वो था अल नीनो। अब अल नीनो क्या होता है कि जैसे नॉर्मल जो पैसिफिक ओशन में जो दशाएं, आदर्श दिशाएं होती हैं ला नीना की, उसके जस्ट अपोजिट जो नॉर्मल कंडीशन होती है उसके जस्ट अपोजिट कंडीशन हमें देखने को मिलती है। मैंने अपने करंट अफेयर के लेक्चर्स में आपको ला नीना, अल नीनो, आईओडी ये सब अच्छे से समझाया हुआ है, आप वहां जाकर इसको अच्छे से देख सकते हैं। जहां पर हमें पेरू यानी कि जो आपका साउथ अफ्री-, साउथ अमेरिका है उसके वेस्ट, सॉरी अगर हम पैसिफिक ओशन से australia से देखें तो इसके ईस्ट, वेस्ट कोस्ट पर और उधर से, सॉरी ईस्ट कोस्ट पर और उधर से देखें तो वेस्ट कोस्ट पर हमें पेरू पर बहुत ज्यादा वर्षा हमें देखने को मिलती है, ठीक है। यानी कि साउथ अफ्रीका के वेस्ट कोस्ट पर हमें बहुत ज्यादा वर्षा देखने को मिलती है और वो घटना जो है वो आपकी अल नीनो कहलाती है। तो इसमें क्या होता है, जस्ट टेम्परेचर चेंज हो जाता, होता रहता है पैसिफिक ओशन में। तो जब वहां पर बहुत ज्यादा वर्षा होती है तो australia के केस में क्या होता है कि australia में बहुत ज्यादा अपोजिट कंडीशन होती है, हाई प्रेशर डेवलप हो गया होता है वहां पर। तो जब हाई प्रेशर डेवलप होता है तो बेसिकली क्या होता है कि वहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में टेम्परेचर बढ़ जाता है ओशन का। जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो कहीं ना कहीं जो कोरल की, अ, जो स्टेबल कंडीशन है जिसमें वो, अ, बेसिकली सर्वाइव करती है वो कंडीशंस डेवलप नहीं होती और उसकी वजह से हमें कोरल की जो डेथ है देखने को मिलती है। इसके अलावा बहुत सारे रीजन है, जैसे धीरे धीरे आप देखेंगे तो जलवायु परिवर्तन हमें देखने को मिल रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हमें देखने को मिल रही है। अब इस ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जब महासागरों का तापमान बढ़ेगा, जब महासागरों का तापमान बढ़ेगा तो कोरल की डेथ होगी कि नहीं होगी? तो बिल्कुल होगी। उसके अलावा हमारे पास एक रिपोर्ट भी है, आईपीसीसी रिपोर्ट, जिसने ये कहा है कि दुनिया के अगले दो दशकों के भीतर डेढ़ डिग्री सेल्सियस के स्तर तक पहुंचने के लिए दुनिया जो है तैयार रहे। तो लगातार जो है ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, म-, अ, ओशन का एसिडिफिकेशन हो रहा है, अम्लीकरण हो रहा है, मतलब ओशन बहुत ज्यादा मात्रा में CO2 को क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में लगातार ओशन में वृद्धि हो रही है। अब जब ओशन एसिडिफिकेशन होगा, CO2 बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी ओशन में, तो कहीं ना कहीं coral reef के डेड होने का कारण ये बनेगी। तो आईपीसीसी रिपोर्ट के अनुसार, अ, जो है ग्रीन हाउस गैस सांद्रता लगातार ओशन में दे-, बढ़ने को देखने को मिल रही है, लगातार बढ़ भी रही है। समुद्र में प्रदूषण आप देखोगे कि कोरल राफ, रीफ के लिए थोड़ा सा पानी स्वच्छ चाहिए कि नहीं चाहिए?
टेम्परेचर थोड़ा क्लीन नॉर्मल होना चाहिए, है ना, साफ पानी चाहिए, क्योंकि अगर ये मान लीजिए सेडिमेंट वाले वाटर में पनपती तो ये कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलती ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया, लेकिन वहां पर देखने को नहीं मिलती है। क्यों? क्योंकि वहां सेडिमेंट बहुत ज्यादा है। तो समुद्र में कचरा बहुत ज्यादा जा रहा है, जब समुद्र में कचरा बहुत जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये अपना जो भोजन है या फिर जो मूंगा है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर पाता। तो ऐसे कुछ एग्जाम्पल हमारे पास हैं, जैसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम अनुमान है कि समुद्र में प्रत्येक वर्ग मील में तैरते प्लास्टिक के छियालीस हजार टुकड़े होते हैं, और उसके लिए उदाहरण है हमारे पास नॉर्थ पैसिफिक जायर, ठीक है, नॉर्थ पैसिफिक जायर को अब ग्रेट पैसिफिक गार्बेज के रूप में जाना जाता है। तो यहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में ग्रेट पैसिफिक गार्बेज जो है या ग्रेट पैसिफिक जो गार्बेज पैच है, यहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में अगर आप देखेंगे तो आपको तो आपको कचरा, प्लास्टिक का जो कचरा है वो देखने को मिलेगा, जो कहीं ना कहीं कोरल की डेथ का कारण बनता है। तो ऐसे में क्या इसके संरक्षण के उपाय होने चाहिए coral reef के? तो सिंपल सी बात है, देखिए जो आईची टारगेट है, आईची जो टारगेट दस है वो मूंगा चट्टानों यानी कि coral reef, प्रवाल भित्तियों, जलवायु परिवर्तन या समुद्र के अम्लीकरण से प्रभावित अन्य नाजुक वातावरणों पर दबाव को कम करने पर केंद्रित है। तो आप तो जस्ट इसको मेंशन कर दीजिएगा अगर मेंस में क्वेश्चन पूछे। Global coral reef monitoring network जो है एक बेसिकली इसकी जिम्मेदारी है कि coral reef की जो स्थिति है उस पर लगातार रिपोर्ट देना है और निगरानी रखनी है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट अनुसूची एक में मूंगे को शामिल किया गया है। बायोरॉक टेक्नोलॉजी, यूपीएससी में क्वेश्चन भी पूछा गया था कि biorock technology recently seen in the news related to which of the following, और उसमें coral reef आंसर था। तो बेसिकली क्या है, गुजरात में, गुजरात में कृत्रिम रूप से कोरल को क्या करा है, दोबारा से बहाल किया जा रहा है। तो इसमें बेसिकली तकनीकी का इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे कोरल को कृत्रिम रूप से दोबारा से बहाल किया जा सके, और वही जो तकनीक है आपकी बायोरॉक टेक्निक है गुजरात में, आप इसके बारे में और देख लीजिएगा। फिर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 केंद्र सरकार को समुद्री पर्यावरण की सुरक्षा, संरक्षण के साथ साथ समुद्री प्रदूषण को रोकने, उसको उस पर प्रतिबंधित, उसको प्रतिबंधित करने का एकमात्र अधिकार देता है। तो ये सारे पॉइंट्स आप मेंशन कर सकते हो अगर आप मेंस में क्वेश्चन लिखने को आपको मिलता है coral reef के बारे में। So I hope coral reef से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं, लाइक coral reef होता क्या है, जूजेंथले के साथ एल्गा के साथ उसका क्या रिलेशन होता है, उसका जो कलर है वो कैसे डिपेंड करता है, मतलब कि एल्गे के कलर पर उसके पिगमेंट पर डिपेंड करता है, उसके अलावा कितने टाइप का होता है, क्या उसकी आदर्श दशाएं होती हैं, उसके अलावा ऐसे कौन-कौन से इश्यूज हैं जिसकी वजह से coral bleaching हो रहा है या कोरल ब्लीच है क्या, उसके अलावा इसके संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और भारतीय स्तर पर क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, ये हमें पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में मैंने इस इनको होलिस्टिकली कवर किया है। तो आई होप वीडियो के स्टार्टिंग में जो आपके डाउट थे कि जो हमें मास इवेंट देखने को मिल रहा है coral bleaching का to the great barrier reef, वो क्यों मिल रहा है, वो अभी आपको क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हम लगातार मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you, thank you so much.